आज हम लोग बात करेंगे LastPass free password manager की एक बुरी अपडेट के बारे में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स और सर्विसेज के रिलेटेड काफ़ी वीडियोस बनाता रहता हूँ। password manager एक ऐसा टॉपिक है जिस पर मैंने काफ़ी बात करी है। बेस्ट password manager 2021 का वीडियो भी बनाया था, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा, जिसमें हमने हम लोगों ने बात करी थी LastPass के बारे में भी। LastPass एक काफ़ी अच्छा फ्री password manager है, फ्री भी अच्छा है, पेड भी अच्छा है। और एक bad news है अभी कि इनका जो फ्री password manager है इसमें कुछ यहाँ पे लिमिटेशंस आ गई हैं और बंद नहीं हो रहा है फ्री password manager. इसमें मेनली यहाँ पे कुछ इसको लिमिट कर दिया है। क्या लिमिट कर दिया है एग्जैक्टली वो मैं आपको इनके ऑफिशियल ब्लॉग पढ़ के यहाँ पे बताता हूँ। सो यहाँ पे जो उन्होंने चेंज किया है वो चेंज आएगा मार्च 16 से। ये चेंज सिर्फ फ्री password mangers के लिए है और ये जो चेंज है वो ये है कि अब या फिर आप लोग सिर्फ इसको कंप्यूटर्स पे यूज़ कर सकते हो या फिर सिर्फ इसको मोबाइल डिवाइस पे यूज़ कर सकते हो। मान लो मैंने LastPass अपने मोबाइल डिवाइस में यूज़ किया है तो मैं इसको अपने एंड्रॉयड, आईओएस, टैबलेट सब जगह पे यूज़ कर सकता हूँ, लेकिन मैं इसको अपने डेस्कटॉप पे यूज़ नहीं कर सकता हूँ। मैंने रजिस्टर किया है अपने मोबाइल डिवाइस को एज एन active device. तो फ्री में आप लोगों का जो active device रहेगा वो या तो मोबाइल रहेगा या डेस्कटॉप रहेगा। मान लो मैंने यहाँ पे अपने लैपटॉप को यूज़ किया है तो मैं अपने लैपटॉप, डेस्कटॉप, जितने भी मेरे लैपटॉप्स हैं अनलिमिटेड अनलिमिटेड लैपटॉप्स पे मैं यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ इनका फ्री वाला LastPass, लेकिन मैं इसको मोबाइल पे नहीं यूज़ कर सकता हूँ। तो ये जो चेंजेस है ये मार्च 16 से आ जाएंगे। अभी ये चलेगा सबके सारे डिवाइसेस में फ्री, लेकिन मार्च 16 से सिर्फ active devices के ऊपर ही चलेगा, या तो डेस्कटॉप या फिर मोबाइल। अब कौन सा active device रहेगा, तो जो आप लोग पहले यूज़ करोगे मार्च 16 को, जो आपने सबसे पहला डिवाइस यूज़ किया वो active device बन जाएगा। इसको आप लोग 3 बार चेंज कर सकते हो। मान लो मैंने डेस्कटॉप पहले यूज़ किया तो मैं बाद में कह रहा हूँ कि मुझे मोबाइल चाहिए, फिर मैंने मोबाइल के बाद कहा कि मुझे डेस्कटॉप वापस चाहिए, फिर उसके बाद मैं उसको ये नहीं कह सकता कि मुझे मोबाइल ही चाहिए। तो सिर्फ 3 बार आप लोग इसको चेंज कर सकते हो और इस तरह से इनका active device वाला फंडा वर्क करेगा। एंड यहाँ पर जो support था वो भी फ्री वालों से हटा दिया है, आपको ईमेल support नहीं मिलेगा, support forums मिलेंगे, ईमेल support सिर्फ जो पेड users है उनके लिए रहेगा। तो ये bad news क्यों है? पर्सनली तो मुझे Bitwarden ज़्यादा पसंद है फ्री में, वो मैंने पहले भी बात कर चुका हूँ। Bitwarden is the best password manager for free, लेकिन ये bad news इसलिए है क्योंकि अब कंपटीशन कम हो जाएगा फ्री वाले मार्केट में। देखो जब भी कंपटीशन रहता है ना तो जो दूसरा कॉम्पिटिटर रहता है वो उसके हिसाब से अपने प्रोडक्ट को बनाता है। अब फ्री में ज़्यादा कंपटीशन बचा ही नहीं है। पहले Bitwarden versus LastPass एक काफ़ी बड़ा टॉपिक हुआ करता था, अब क्योंकि LastPass ने यहाँ पर काफ़ी लिमिटेशंस ला दिए तो Bitwarden यहाँ पे ऑटोमेटिकली किंग बन गया है और अब जो वो चाहे वो कर सकता है, उसको किसी से कम्पीट नहीं करना करना है। वो चाहे तो खुद अपने password mangers में भी लिमिटेशन ला सकता है, उसको कोई अब ज़्यादा रोकने टोकने वाला है नहीं। सो अब कोई उसके कंपटीशन में है नहीं।
इसीलिए ये Bad News है। पर्सनली मुझे तो ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है LastPass से, लेकिन क्योंकि LastPass की वजह से जो बाकी कंपनीज थी वो भी अफेक्ट होती थी, LastPass बहुत सारे लोगों को पसंद आता था, तो अब वो नहीं रहा, अब उसका फ्री वर्जन में लिमिटेशंस आ गई हैं, तो दूसरे कंपनी को भी अब यहाँ पे स्कोप मिल गई है कि वो भी आगे चल के फ्यूचर में ऐसी कुछ चीज़ें कर सकते हैं और फ्री वाले जो फ्री वाले जो यूज़र्स हैं यहाँ पे शायद से उनको फ्यूचर में प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो कंपनीज़ के लिए तो अच्छा ही है, लेकिन जो यूज़र्स हैं उनके लिए ये इतनी अच्छी न्यूज़ नहीं है। सो ये थी छोटी सी अपडेट LastPass के बारे में। अगर आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इंटरेस्टिंग न्यूज़ अपडेट्स रिव्यूज़ के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.